नमस्कार दोस्तों इस वीडियो में अगस्त 2024 महेने के 200 सबसे महतपुन प्रस्ण को डिसकस करेंगे जबके आगे आने वाले सभी एकजाम के लिए महतपुर्न है तो आप सभी लोग वीडियो को ध्यान से देखेगा अगस्त महिने के ये सारे प्रस्द आपके वन लैनर फॉर्म में है और सारे पॉइंट को स्पीडी के बुक से लिया गया है तो आप लोग ध्यान से देखेगा यहां से बाहर आपका अगस्त महिने का करेंट फिर एकदम नहीं पूछेगा तो आपके लिए वीडियो बहुत ही महतपूर्न रामबान है इसका पीडियाप के लिए आप टेलीग्राम गूरुप जोइन कर सकते हैं जिसका लिंक डिस्केप्सर में दिया गया है अगर वीडियो आप सभी को हिलफुल लगेगा तो चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाईएगा और साथ ही अपने दोस्तों में वीडियो को सेयर जरूर कीजेगा तो आई देखते हैं पहला पुएंट किस देश की सादो सोने की ख़दानों को इने इसको बिरासत का दरजा मिला है तो जपान देश की किस देश ने राम मंदिल में बिराजमान भगवांसरी राम पर टिकट जारी किया है तो लाउस के दवारा जारी किया गया है किस ने सर्च जी पी टी लाउंज किया है तो ओपन ए आई के दवारा लाउंज किया गया है आप लोग कॉमेंट किजिएगा कि GPT का फूल फॉर्म क्या होता है 94 अंतरास्टी बहुत की उलम्पियाड में भारत में कितने पदक जीते हैं तो 5 पदक जीता गया है B. बेंक किया एपी ग्राफी प्रोइसकार 2024 किसने जीता है तो B. बेदा चलम के दुवरा जीता गया है इंगलिस चैनल तेरकर पार करने वाली सबसे युबा और सबसे तिवर तेरा कौन बनी है तो जीया राज बनी है किस देश की सरकार ने अवारा कुटों की इच्छा मिर्तु के बिवादस्पद कानुन को मौनजूरे दी है किस टाइगर रिजर्ब में पहली बार बेजली उतपादन के लिए पवन्ट टर्वाइन अस्थापित किया गया है तो पेरियार टाइगर रिजर्ब में और आप लोग कमेंट किज़ेगा कि पेरियार टाइगर रिजर्ब किस राज में है जो इस सवाल आपसे पूछा जाता है उसके बारे में जनकारी कमेंड बॉक्स में जरूर लिखे दो हजार पचीस में T20 Asia Cup की मेजवानी कौन करेगा तो भारत देश करेगा Belgium Grand Prix किसने जीता है तो लुईस हेमिल्टन के दुबारा जीता गया है क्रिसी अर्थ सास्तियों का 32 अंतरास्टे सम्मिलन कहां हुआ है तो नए दिल्ली में बिदेश मंत्री येस जैसंकर ने कहां महात्मा गांधी की परतीमा का अनावरन किया है तो टोक्यो में किया गया है टोक्यो जपान की राजधानी है किसने पूर्व सैनिकों के लिए इस सहत टेली कंसल्टेंसी सुभधा शुरू की है ते शुरू किया गया है भारती सेना के दौरा किस राज ने धर्मांतरन बिरोधी कानून में संसोधन किया है तो उत्तर प्रदेश राश सरकार के दौरा किया गया है पियम मोदी ने किसके दौरा एसी आई सेरो पर लिखी गई पूस्तक कॉल आफ दागीर का बिमोचन किया है तो परिमल नाथवानिक दौरा लिखे गए किताब का बिमोचन किया है केंद्री मंत्री गजेंद्र सी शिखावत ने कहां यूग यूगीन भारत संग्राले का उठगाटन किया है तो नई दिल्ली में किया है केवा फीस की नई परजाती की खोज कहां हुई है तो मेखाले में हुई है केवा फीस की नई परजाती की खोज सेना की चिकिस्ता सेवा की पहली महला महा निर्दिशक कौन बनी है तो साधना सक सेना बनी है बिस्व का दुसरा सबसे बड़ा इलमोनियम उत्पादक कौन बना है तो भारत बना है और पहला चीन है कहां मुख मंत्री परमोध सावंत ने गोयम बिना मूल बिज एवजन योजना शुरू की है तो गोवा में शुरू किया गया है किमकि जो परमोध सावंत है ये गोवा के मुख मंत्री है इस साल यूनिकॉर्ण बनने वाला तिसरा स्टार्ट अप कौन सा बन गया है तो रैपीडो बन गया है रैपीडो किस देश ने उक्रियन को पहला एप सुलला फाटर जेट और नया एर डिफेंस सिस्टम सौपा है तो उक्रियन को अमिर्का के दुबरा सौपा गया है इसे दुबरा देखेगा किस देश ने उक्रियन को पहला एप सुलला फाटर जेट और नया एर डिफेंस सिस्टम सौपा है तो अमिरका के द्वारा सौपा गया है यात्रा एबं प्रियतन विकास सुचकांग 2024 में कौन सिर्ष पर रहा है तो अमिरका सिर्ष पर रहा है इसरो ने अमिरका के साथ मेशन के लिए किसे अपना मुख अंत्रिच्यात्री चूना है तो गुरूप कैप्टेन सुभान्सु सुकला को चुना है राजपालो के बमन में सेमिलन की मेजवानी किसने की है तो राश्पती द्रोपदी मुर्मुजी के द्वारा किया गया है बिश्व सिल्प परिशत द्वारा किस सहर को बिस्व सिल्प सहर का नाम दिया गया है तो स्रीनगर को दिया गया है जो जम्मो कास्मिर की राजधानी है 2023 में वैस्वे किर्शी निर्यात में भारत कौन से अस्थान पर रहा है तो 8 में अस्थान पर N.C.E.R.T. ने कच्छा 6-8 के लिए कितने बैगलेस डेज परस्तावित किये हैं बिना बैग वाला डेज कितने परस्तावित किये हैं तो 10 डे चौथा रास्टी हिंदी बिग्यान संविलन 2024 कहां आयुजित हुआ है तो मद पर देश के भोपाल में हुआ है भारत और किस देश ने लोथल में समंद्री बिरासत परिसर का साज़िदारी की है तो भारत और बैयतनाम के दुबरा किया गया है भारत में एलन जी का दुसरा सबसे बड़ा अपूर्ति करता कौन बना है तो अमिर्का बना है एलन जी का फुल फॉर्म क्या होता है लिक्यूफाइड नेच्रल गैस होता है मुक्यवाजी में भारत के सबसे कम उम्र के ओलम्पिक रेफरी कौन बने है उनका नाम क्या है तो उनका नाम है कविलन साई असोक कविलन साई असोक उनका नाम है किस राज बिधान सभा ने खनन खनीजों पर उपकर लगाने सम्मंदी बिधैक पारित किया है तो जारखंड राज सरकार के दवारा जारखंड बिधान सभा के दवारा पारित किया गया है भारती नौसेना के जहाज तवर ने किस देश की नौसेना के जहाज के साथ समुंदरी साज़िदारी अभियास किया है तो रूस के नौसेना के जहाज के साथ ठीक है ना सरकार ने बिमान रख रखाओ मरमत और ओवर होल्डिंग में कितने प्रतिसत एवडियाई को मंजूरी दी है फॉरेंड डारेक्ट इन्वेस्टमेंट की मंजूरी दी है तो 100% दे दिया है इसे बेवी आई कर लीजेगा अप लोग मेरे दोस्त किस देश ने 20 साल बाद 100 मिटर रेस का गोल्ड मिडल जीता है तो इवसेक द्वारा जीता गया है मौसम पुर्मा अनुमान के लिए कहां डॉपलर रडार अस्थापित किया जाएगा तो लहौल अस्विती हिमाचल प्रदेश में आसियान भारत वस्तु बेपर समझोते की समिच्छा के लिए पाचमी A.I.T.I.Z.A सैंउक्त समीती के बैठक कहां हुई तो जाकरता में हुआ कहां हुआ जाकरता में जाकरता कहां पर है तो बरतमान में इंडोनेसिया की राजधानी है सौदमी भारत वियतनाम रच्छा नीती वारता कहां आयुजित हुई तो नए देली में किस राज सरकार ने महलाओं के लिए मुख मंत्री मैया सम्मान योजना सुरू की है तो जारखंड राज सरकार के दवारा किस राज में लौज जिहाद के दोसी को उम्रकायत के सजा दी जाएगी तो असम राज में सरबोच नियाले द्वारा आयुजित बेसेश लोक आदालत का समापन कहां हुआ तो नए दिल्ली में हुआ किस हाई कोट ने धारा 77A को आज समय धानी घोसित किया है तो मदराश हाई कोट के द्वारा किया गया है कहां बिरासत प्रदरस्नी शुरू हुई है तो नए दिल्ली में 5 अगश्त 2024 को बिरासत प्रदरस्नी का आयुजिन किया गया है पेरिस ओलंपिक 2024 में किसने टेनिस में पहला गोड मेडल जिता है तो जिता गया है नोवाग जोकुबीच के दवारा इनका संबंध सर्विया से है मिस नेपाल वर्ल्ड 2024 का खिताब किसने जिता है तो आस्मा कुमारी केसिक दवारा जिता गया है आपदा परबन्धन बीमा कराने वाला देश का पहला राज कौन सा बना है तो नागा लैंड राज बना है किस राज को जिवन दान पुरसकार मिला है तो आंद परदेश राज को कौन से राज सरकार सभी फसलों की खरीद नियुंतम समर्थन मुल पर करेगी तो हर्याना राज सरकार करेगे क्योंकि हर्याना में चुनाओ है केहन सरकार ने किस राज के आदी चुन्चन गिरी और चुनालूर को मोर अभ्यास गोसित किया है तो आपको ध्यान रखना यह आदी चुन्चन गिरी है यह आपके करनाटक में है जबकि चुलान नूर आपके किरल में है इस दोनों को मौर अभ्यारन गोसित किया गया है इसे ध्यान से याद रखेगा आपसे पूछेगा यह कहां पर है यह कहां पर है इसे नोट कर लेजिएगा इनपॉर्टेंट है राश्पती द्रोपदी मुर्मु को किस देश के सरबुच नागरी के सम्मान से सम्मानित किया गया है तो फिजी के राश्पती द्रोपदी मुर्मु को ठीक है अगला देखे सेम चीज़ है इन सी डवलू नेशनल केमिशन फूर बॉमेन ने सैवर अपरादों से निपटने के लिए डिजिटल सक्ति के अंदर कहां शुरू किया है तो नई दिल्ली में किस ने डेटा प्रबंधन के लिए निवाही का बेब पोर्टल लॉंच किया है तो एनारिटी काली कट के द्वारा लॉंच किया गया है किस देश के डेकिन बिस्विद्याले ने गुजरात की गिफ्ट सिटी में अपना पहला कैमपस अस्थापित किया है तो अस्टेलिया के बेकिन बिस्विद्याले ने गुजरात की गिफ्ट सिटी में अपना कैमपस खोला है ठीक है न किस राज सरकार ने वनो और पच्छमी घाटों में अतिकर्मन हटाने के लिए टास्क फोर्स का गठन किया है तो करनाटक रासरकार के द्वारा कहां कि बिधान सभा में अनुसुचित जन जाती आरच्छन के लिए बिधायक पेस किया है तो गोवा बिधान सभा में अनुसुचित जन जाती आरच्छन के लिए बिधायक पेस किय तो भारत की घ्रिब मन्त्री इनिसट्र गारब मिने सब्ता इस इस का कहा है किस देश किया है तो बै अव बंगाल Initiative for Multisectoral Technical and Economic Corporation इसका फुल फॉर्म होता है बहुपच्छी बायु अभ्यास तरंग सक्ती 2024 कहां शुरू हुआ है तो तेमिल नाड़ु में Fortune Global 500 सुची में कौन सी कमपनी सिर्ष पर रही है तो Walmart कमपनी सिर्ष पर रही है जो अमिरिका की कमपनी है भारत का पहला जियाय टेग वाला अंजीर जूस कहां निरियात किया गया है तो Poland में किया गया है भारत का सबसे किफाइती अवास बजार कौन बना है तो अहमदाबाद बना है Westwick Mirtech समेलन 2024 कहां सुरू हुआ है तो नई दिल्ली में पहलमान बिनेश फगाट पेरिश ओलम्पिक से कितने ग्राम अधिक बजन की बजा से वाहर हुई थी तो आप सभी को पता है 100 ग्राम भारत के अच्छे उर्जा छमता एक दिसक में कितनी बढ़ी है तो 165 परसेंट बढ़ी है किस देश ने अस्टार लिंक का मुकाबला करने के लिए पहला उपगरा समुह नेटबरक लॉंच किया है तो चीन के दौरा लॉंच किया गया है पेरिश उलंपिक में नीरच चोपडा ने क्वालिफ़ायर राउंड में कितने मिटर का थ्रो किया है तो 89.3-4 मिटर का थ्रो किया है किस राज ने कारागार एवं सुधार सेवा बिधे कुम मंजूरे दी है तो महरास्ट राज सरकार ने AIPA आसियान इंटर पारलिया मिन्टरी एसेंबली सलाकार परिशद की सातमी बैठक कहां पर हुई है तो लाउस में हुआ कहां पर हुआ है लाउस में खबरों रहा पोवी तोरा वन जिब अभियारन किस राज में है तो असम में है अरबियाई ने यूपियाई कर रजय बैंक ओफ इंडिया ने यूपियाई कर भुग्तान सीमा को बढ़ा कर कितना कर दिया तो fidelity 5 लाउस्या है तो मलेसिया में भारती सिरा ने कहा परवत प्रहार अभ्यास आयुजित किया है तो लद्दाक में किस देश ने CAVA महला बॉलीबॉल रास्ट लीग का दुसरा खिताब जीता है तो भारत देश के द्वारा जीता गया है पेरिस ओलम्पिक में निरत चुपडा ने कौन सा पदक जीता है तो जीता गया है रज़त पदक जीता गया है बेवियाई कर लिजेगा साल 2023 में सर्विसिस्ट परेटन गाउं की रूप में कितने गाउं को मानता दी गई है तो 35 गाउं को मानता दिया गया है पेरिस ओलंपिक में भारती होकीर टीम ने कौन सा पदक जीता है तो कास पदक जीता गया है किस राज सरकार ने पांच लाख रोजगार अफसर पैदा करने के लिए लोजिस्टिक नीती को मंजूरी दी है तो महरास्ट राज सरकार के द्वारा मंजूरी दिया गया है किस IIT ने वास्तविक समय में लोकेशन ट्रेकिंग के लिए इजूते बनाये हैं तो IIT इंदोर के द्वारा बनाये गया है किस राज सरकार ने भारत के तिसरे सबसे बड़े बाग अभ्यारन को मंजूरी दी है तो 36 गल राज सरकार ने ससस्त्र बल चिकिस्टा सेवा के महा निर्देशक कौन बने है अगला पॉइंट है किस राज सरकार ने उपस्तिती πोर्टल लॉंझ किया है तो 36 गल राज सरकार के द्वारा लॉंज किया गया है किस राज सरकार ने अस्थानिया निकाएं चुनाओ लड़ने बाले बेक्तियों के लिए दो बच्चों की निती समाप्थ कर दिया है तो अंत पर्देश राश सरकार के दोबहारा समाप्थ कर दिया गया है देश के पहले रईस एटियम का उडगाटन कहा किया गया है तो उडिसा में किया गया है बहुत ही जवरदस्त point है कि देश के पहले राइस एटियम काउट गाटन कहां पर किया गया है उडिसा में इसे बेबी आई कर लिजेगा यूनिसेफ और किस राज सरकार ने पीता को अस्तन पान में सामिल करने के लिए साज़ेदारी की है तो यूनिसेफ और पच्छे मंगाल राज सरकार के द्वरा ये साज़ेदारी किया गया है राज़पती द्रोपदी मुर्मू को किस देश के सरबोच नागरिक सम्मान से सम्मानित किया गया है तो तिमोर लिस्ते देश के फोपस के बिलिनेर्स की लिस्ट में कौन सिर्ष पर रहा है तो एलन मस्क सिर्ष पर रहे है टेसला कमपणी इलन मस्ट का ही है आपको पता भी है साथ ही और स्पेस यक्स भी आपके इलन मस्ट की कमपणी है किस राज में मानाव हाथी संगर्स को कम करने के लिए हाथी एप लॉंच किया है तो यह लॉंच किया गया है और सम राज में लॉंच किया गया है पेरिश उलम्पिक में अमन सहरावत ने कौँं सा पदक जीता है तो कास पदक जीता है राजनाईक समंदो को मजबूत करने के लिए भारत कहां वानीजी दुतावास खोलेगा तो ऑउकलेंड में खोलेगा कहां खोलेगा औक लेंड में खोलेगा लोकार्णो फिल्म फेस्टीबल दुहजार चोविस में परडो अल्ला केरियरा अवार्ड से किसे नवाजा गया है तो सारुख खान को नवाजा गया है परडो अल्ला केरियरा अवार्ड से सारुख खान को नवाजा गया है लोकार्णो के दिभ्यांग जन अभ्यां दलने अफिरका के सबसे उची चोटी पर तिरंगा फ़हाया है तो रच्छा मंत्रा लेके दिभ्यांग जन अभ्यांदल ने राष्पति दिरोपदी नियुक हैं नहीं टोश्चाइद किया यह इसलभ मतलब है इंटरनेशनल ओलम्पिक कमिटी ने किसे ओलम्पिक आउडर से सम्मानित किया है तो अभिनाव विंद्रा को किया है पेरिश ओलम्पिक में पदक तालिका में भारत किस अस्थान पर रहा है तो 71 में अस्थान पर आपके पेरिश ओलम्पिक में पदक तालिका पर भारत रहता है आप लोग कम पहले वैस्विक महला कवड़ी लिग कहां होगी तो हरियाना में किस राज सरकार ने मंदिरू मठो और ट्रस्ट के रेजस्टेशन को अनिवार बनाया है तो बिहार राज सरकार ने किस बैंक ने द्रिस्टी वाधित लोगों के लिए ब्रेल डेविट काड लॉंच किया है तो किसम जारी की है तो एक सो नौ कितने जारी किया गया है एक सो नौ इससे बेवियाई करके मार कर लिजेगा आप लोग सांस्कृतिक उस्टव कसूर रिवाज कहां संपन हुआ है तो जम्मु कास्मीर में भारत और किस देश ने मुनाल उफगरा के परच्छेपन के लिए समझावता किया है तो भारत और नेपाल के द्वारा किया गया है किस देश ने सबसे बड़े कारगो ड्रोन का परिच्छन किया है तो चीन के द्वारा किया गया है भेल को किस राज में 1200 मेगावाट की ताब बिद्दूत परियोजना मिली है तो जारखन में भेल कंपनी को मिला है भारत हैवी अलेक्ट्रोनिक लिमिटेड को उच्छ सिच्छा संस्थानों की राश्टिय रैंकिंग में कौन सिर्ष पर है तो आयाटी मदराश सिर्ष पर है किस राज के मुखमंत्री प्राकिर्ति खेती को बढ़ावा देने के लिए नई पहल हिम उन्नति की सुरुवात की है तो हिमाचल परदेश के मुखमंत्री ने प्राकिर्ति खेती को बढ़ावा देने के लिए पहले हिम उन्नति की सुरुवात की है आप लोग कॉमेंट में लिखेगा कि माशल परदेश के मुख मंतरी कौन है जितना सवाल पूछा गया है मेरे मित मेरे भाई लोग तो आप लोग कॉमेंट में इसका जबाब ज़रूर दिजिएगा जुलाई 2024 के लिए ICC Player of the Month किसे चुना गया है तो चुना गया है Gus Anticans England से इनका संबन्द है जबकि चमारी अथा पतु इनका संबन्द से लंका से है फिर से बोलते हैं जो आपके जुलाई मन्द का ICC Player of the Month चुना गया है गस एट किंसन को जिनका संबन्द England से है तथा चमारी अथा पतु इनका संबन्द आपके स्रिलंका से है पुरुष में चुना गया England वाले को महलाम चुला गया स्रिलंका वाले को है न किस देश में दुनिया का सबसे पुराना कैलेंडर खोजा गया है तो तुर्की में खोजा गया है BPCL Big Cricket League ने दिर्खकालिक प्रशारन के लिए किस के साथ समझोता किया है तो प्रशार भारती के साथ में समझोता किया है सिनेटरी पैड के लिए छात्रों के बैंक खातों में रासी भेजने वाला पहला राच कौन बन गया है तो मद परदेश बन गया है किसे डोपिंग निरोधक, वेर, अवारट, नियम के उलंगन के कारण पैरा उलंपिक दोहजार चोविस से बाहर कर दिया गया है तो परमोध भगत को कर दिया है बाहर DRDO ने लंबे दूरी के गलैड बम गौराव का सफल परिच्छन कहां किया है तो उडीशा में किया है DRDO का फुलफॉर्म क्या होता है Defense Research and Development Organization इसका फुल फॉर्म होता है IIT गांधी नगर ने किस IIT के साथ मिलकर ए नर्मदा का सुभारम किया है तो IIT इंदौर के साथ में मिलकर राश्पती दिरोपदी मुर्मू ने किसे सौर चक्र से सम्मानित किया है बिंग कमांडर वर्नोन डेशमंड कीन को किस राज ने प्राचीन रतनागेरी रौक कला को सनचित असमारक गोसित किया है तो महरास्ट राश सरकार ने किस देश के बिग्यानिक ने अबसिस्ट कम करने के लिए प्लास्टिक खाने वाली कबक की खोज किये तो जर्मनी के दवारा खोज किया है इंपोर्टन्ट खोज है आतेंगबाद से निपटने के लिए गठित भारत अस्टेलिया स्युक्त कारदल की चोदमी बैठक कहां पर हुई है तो नई दिल्ली में हुई है पारसी नौ वर्स नौ रोज कब मनाया गया है तो 16 अगस्त को मनाया गया है मंकी पोक्स को Global Health Emergency गोसित किया है तो WHO ने गोसित किया है World Health Organization का दोड़ा गोसित किया है किस देश में समयधानिक अदालत ने प्रधान मंतरी को पद से बरखास्त कर दिया है तो थाइलेंड के जो प्रधान मंतरी है उन्हें पद से बरखास्त कर दिया गया है वहां के समयधानिक अदालत के द्वारा भारत के किस एयरपोर्ट को निर्ड जिरो कारवन इमेशन एयरपोर्ट का दरजा मिला है तो यह मिला है IGI इंद्रा गांधी इंटरनेशनल दिल्ली एयरपोर्ट को मिला है नेक्स है कि NIRF NIRF National Institutional Ranking Framework सूची में कौन लगतार छटी बार सिर्ष पर रहा है तो IIT मदरास सिर्ष पर रहा है सायूक्त रास्ट में भारत का अगला राद दूत किसे नेक्त किया गया है तो परबत नेनी हरिस को किस रास्ट सरकार ने कामकाजी महलाओं के लिए एक दिन की मासिक धर्म छुटी के सुरुवात की है तो उडिसा रासरकार के दौबरा ये पहल किया गया है उत्तर भारत की सबसे बड़ी फ्लोटिंग सौर परियोजना कहां सुरु हुई है तो उंक कारेश्वर में सुरु हुआ है उंका रेश्वर कहां होगा तो ये होगा आपके उज़रात में अगला है कि किसने किसान से संबाद के लिए किसान की बात रेडियो कारकराम लौंच किया है तो सिवराज सिंग चवान जी के दवारा लौंच किया गया है तो कैन वरा में कहां पर हुए कैन वरा में देखेगा एक है आस्ट्रिया वो कहां पर है तो इरोप में है एक है आस्टेलिया कौन है एक है आस्टेलिया के बात किया गया है यहां पर सत्तर में राश्टिय फिल्म पुरसकारों में किसने सर्वसेस्ट अभिनेता का पुरसकार जीता है तो रिशव सिट्टिक द्वारा जीता गया है सत्रा अगस्त को किस देश ने अपना सुतंता दिवस्ट मनाया है तो इंडोनेसिया द्वारा मनाया गया है भारत ने सत्तर में अंतरास्टी पिर्थिवी बिग्यान उलम्पियाड में कितने पदक जीते हैं तो आठ पदक जीता गया है दक्षिन कोरिया में सेंग्त राष्ट कमांड का अठारमा सदस कौन बना है तो जर्मनी बना है पेरालम्पिक दोहजार चोविस में भारतिय दल का धोजवाह किसे निवक्त किया गया है तो सुमित अंतिल एवं भाग सरी जादब को किस राज के मुखमंत्री ने युबा उद्यम विकास अभियान योजना का सुभारम किया है तो उत्तर प्रदेश के मुखमंत्री योगी आदितनाथ जी के दोबरा इसरों ने कौन सा पिर्थिवी अबलोकन उपगरा लौँच किया है तो EOS08 को लौँच किया है अर्थ और ऑबजर्वेशन सेटरलाइट को लौँच किया है भारत और किस देश के बीच यात्री नौका सेवा शुरू हिये तो भारत और सिरलंका के बीच में शुरू हुआ ह आर्बियल बैंक के द्वारा किया है अर्बियल बैंक के दौरा सरकार ने सभी के अंद्री सरकारी अस्पतालों के सुरुच्छा में कितने परतिशत की बढ़ोतरी की है तो 25% की बढ़ोतरी की है किस राज के राजपाल ने मुखमंत्री के खिलाफ मुकदमा चलाने की मंजूरी दे दी है मानिया चिवाडी गाउं किस राज का पहला सौर गाउं बना है तो महरास्ट राज का पहला सौर गाउं बन गया है किस विस्विद्याले ने सुरच्छा के लिए उन्नत साइनाइड सेंसर बेक्सित किया है तो बेक्सित किया गया है केरल विस्विद्याले के द्वारा खबरों रहा तुफान एमपिल का संबंध किस देश से है तो इसका संबंध जपान से है किसने वेस्टर्न इंडिया बिलियर्ट्स फाइनल जीता है तो पंकज आडवानी जिकत द्वरा जीता गया है अमिर्का और किस देश के बीच उल्ची फ्रिडम सिल्ड अभ्यास सुरू हुआ है तो अमिर्का और दच्छिन कोरिया के बेच में जो है उल्ची फ्रिडम सिल्ड अभ्यास सुरू हुआ है किस राज में मुख मंतरी बाल पॉस्टिक आहार योजना का सुभारम किया गया है तो ही माशल परदेश राज में किया गया है प्रथम निति निर्माता फोरम का सुभारम किस ने किया है तो जेपी नड़ा जी के द्वारा किया गया है भारत और किस देश के बीच सैंक तु सैन प्रशिच्छन अभ्यास मित्र सक्ति का आयोजन किया है तो भारत और सिरलंका के बीच में किया गया है किसे आठमे फिफा अंडर 17 मैला बिसकप के लिए रेफरी निवत किया गिया है तो निवत किया गिया है रियो लंग धर को भारती पहलमान रोनक दहिया ने अंडर 17 विश्व कुष्टी चंपियंशिप में कौन सा पदक जीता है तो कास पदक जीता गया है किस कंपनी ने मंकी पॉक्स यम पॉक्स वैक्सिन बनाने का एलान किया है तो यह किया गया है बायो लोजिकल ई लिमिटर के दोरा किया गया है अगला पॉइंट है कि पहले E-Sports Olympic खेलों की में जबानी कौन करेगा तो सौधी अरब करेगा किसे Global Finance Central Banker Report Card में A-Plus Rating मिली है तो सक्तिकांत दाज को मिला है किसे Global Finance Central Banker Report Card में A-Plus Rating मिला है तो सक्तिकांत दाज जी को मिला है किसे पेरिश 2024 पेरा उलम्पिक के लिए सेफडी मिशन नामित किया गया है तो सत परकास सांगबान को किस खिलाली ने T20 किरकेट है T20 International किरकेट में एक ओभर में सरवादिक 49 रन बनाने का रिकॉर्ड बनाया है उनका नाम क्या है तो उनका नाम है डेरियस बिसर उनका नाम है कहा के बेपोर जिम्मेदार परियोटक प्रयोजना को I-C-RT Gold Award मिला है तो केरल के अगामी महला T20 बिसकप कहां आयोजित किया जाएगा तो UAE में United Arab Emirates में साथ में यहाँ पर ध्यान रखेगा जबके डेरियस बिसर है इनका सम्मंद कहां से तो इनका सम्मंद नेजिलेंड से था कहां से था नेजिलेंड से था ठीक ना 26 में CEAT किरकेट पुरसकार से सम्मानित किया गया है तो रोहिस सर्मा को सम्मानित किया गया है किस देश के manual नेउर ने अंतरास्टे फुटबॉल से सन्यास लिया है तो इनका सम्मंद जर्मनी से तो इतना हमारे लिए इंपोर्टन नहीं है भारत और किस देश ने नेदी की सफाई के लिए ESLCR परिजना शुरू किए है रास्टी Racing Championship 2024 का खिताब किसने जीता है तो डाइना पुंडोलो ने जीता है किसने निगो सीएवल इंस्ट्रूमेंट एक्ट के मामले को निब्टाने के लिए देश का पहला डिजिटल कोट सुरू किया है सिंसिनाटी ओपन खिताब किसने जीता है तो जैनिक सीनर वे आरियना सवलंका के द्वारा जीता गया है सकल परियाबरन उत्पाज सुचकांग सुरू करने वाला पहला राज कौन बना है तो उत्रा खंड बन गया है आउनलाइन समन और बारण जारी करने के नियम अध्य सुचित करने वाला पहला राज कौन बना है तो मद परदेश स्वामिया स्वामिनाथन ने किसके आत्म कथा The Scientist Entrepreneur Empowering Millions of Women का भी मोचन किया है तो कलपना संकर के दोबरा किया गया है खेलो इंडिया की A.S. अश्मिता खेलो इंडिया की अश्मिता योगासन लिग कहां सुरू हुई है तो बिहार में सुरू हुआ है निर्य चोप्रा ने लुसाने डाइमंड लीग में कितने मिटर के थ्रो के साथ अपना ही रिकॉट तोड़ दिया है तो इसे याद रखेगा 89.49 मिटर भाला फिक कर किस एरपोर्ट ने सुध सुन कार्बन उत्सरजन का दरजा हासिल किया है तो यह हासिल किया गया है फिरसी आ गया इंद्रा गांधी इंटरनेशनल देहली एरपोर्ट किस राज के मुख मंत्री ने सुभद्रा योजना शुरू किया है तो उडिसा राज सरकार के द्वारा शुरू किया है किसने प्ररंभिक वाली अवस्था सिच्छा को बढ़ावा देने के लिए आरंब कारिकरम शुरू किया है तो पंजाब राज सरकार के द्वारा खेलो इंडिया अस्मिता वुसू लिग कहां शुरू हुई है तो उत्तर प्रदेश में भारत ने अपना पहला दुबारा इस्तमाल होने वाला हैब्रिड रॉकेट रहु यू यम आई एक कहां से लॉंच किया है तो तेमिल लाडू से लॉंच किया है इसे अब दुबारा देख लिजेगा इसका नाम आपसे पूछा जा सकता है कि भारत ने पहला दुबारा इस्तमाल होने वाला हैब्रिड रॉकेट रहु यू यम आई एक कहां से लॉंच किया है तो तमिल लाडू से लॉंच किया है किस बैंक ने महलाओं है तू अबनी बचत खाता शुरू किया है तो बंधन वैंक ने किस ने किर्केट के सभी प्ररूपों से सन्याज की गोशना की है तो सिखर धवन जी के दुबारा बीपी सी यल ने कहां ड्रोन अधारित वन रोपन पर यूजना शुरू किया तो बिहार में एलाइसी हाउसिंग फाइनेंस ने ससस्त्र वलो के लिए कितने परतिस्द ब्याज दर पर ग्रिह रीन यूजना शुरू किये तो आट पॉइंट चार प्रसेंट याद रखेगा भगवान हनुमान जी की नबे फिट उची काश परतीमा अस्टैच्यू ओफ यूनियन का अन का क्यूं automatics से दचिन भारत का पहला आदिबासी पुस्तेकाल यह कानूं खूला है मुदि嗎 कि कीवस भे già किया है वैच्विक मुठा मीज मुर्गन सम्मिलन कहां आयोज़त हुआ है तो तमिल नाडू में किस ने सर्फिंग में ACI खेलो के लिए कोटा हासिल किया है तो भारत ने हासिल किया है किस देश में राइट टू डिसकनेक्ट कानून लागू होने बाला है तो अस्टेलिया में सिच्छा मंत्राले ने किसके साथ मिलकर ये पत्र का सपने की उडान लाउंच की है तो ये NCRT के साथ मिलकर National Center for Education Research के साथ में मिलकर अगला पॉइंट है कि केंद सासित परदेश लद्दाक में कितने नए जिले बनाने की घोसना की गई है तो कुल आपके पांच नए जिले बनाने की घोसना की गई है नाम याद रखे का बहुत ही important है जासकर, द्रास, साम, नुब्रा, चांग, ठांग तन्वी पत्री ने बैडमिंटन एसिया चेंपेंसिप में अंडर 15 में कौन सा पदक जीता है तो स्वन पदक जीता गया है इनिफाइड पैंसन अस्किम लागू करने वाला पहला राच कौन बना है तो महरास्ट बना है इनिफाइड पैंसन अस्किम देख चुके हैं महरास्ट ACI Suffering Championship 2024 में भारतिय टीम ने कौन सा पदक जीता है तो जीता गया है रज़त पदक जीता गया है किसने नए दिल्ली में राच्टी चिकिस्सा रजिस्टर पोटल का सुभारम किया है तो जेपी नड़ाजी के दवरा किया गया है किस देश ने आत्म घाती ड्रोन का अनावरन किया है तो उत्तर कोरिया के दवरा किया गया है भासा साहित संस्कृती और दर्सन पर सोध के लिए किस देश ने B.H.U. के साथ समझवता किया है तो नेपाल ने किया है किस राज सरकार ने मुख मंत्री सुख सिच्छा योजना को मंजूरे दिये तो ही माशल परदेश राज सरकार के दवरा दिया गया है I.C. के लिए नए परमुख कौन बने है तो जैसा बने है B.B.I. कर लिजएगा B.B.I. नेक्स्ट है कि अफिर्का के सबसे उची चोटी जिसका नाम है माउट के लिए मंजारों पर पहुचने बाले एसिया के सबसे योवा बेक्ती कौन बने है तो उनका नाम है तेगबीर शिंग किस थीम के साथ राज़्टिय खेल दिवस मनाया गया है तो सांतिपुर्ण और समाबेसी समाजों के संबर्धन के लिए खेल किस राज सरकार ने स्री कृष्ण गमन फथ बनाने की घोसना किये तो राजस्थान और मद परदेश राज सरकार के द्वारा ये घोसना किया गया है चोविसमा मदर ट्रेशा अंतरास्टे पुरसकार कहां आयोजित हुआ है तो दुबई में हुआ है जारी वैस्विक संपत्ती मुल्स उचकांग में कौन सिर्ष पर रहा है तो फिलिपिन्स के मनीला आपके सिर्ष पर रहा है दुसरा पर मुंबई और तिसरा पर नए दिल्ली रहा है तो अगस्त महिने से जितना भी इंपोर्टन करेंट फेर था सारे को कवर कर लिया गया है अगर वीडियो आप सभी को हेलफुल लगता है तो वीडियो को सेर किजेगा चैनल को सस्क्राइब करना भूलिएगा नहीं इसका पेडियो के लिए आप लोट टेलिग्राम गूर्प जोईन कर सकते हैं जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्सिन में दिया गया है थैंक यू